नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। देखिए, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आ रही है, यही हमारा विषय है। शॉर्ट नोट्स की सीरीज़ हम चला रहे हैं, आप सभी जानते हैं। अगर आपने इससे पहले तीन वीडियो पढ़ाए हैं, नहीं पढ़ा ना, वो पढ़ लीजिए। बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा जानकारी देने का प्रयास मैं कर रहा हूँ। ये शॉर्ट नोट्स अगर आपने पढ़ लिया तो एक तो 80 से 90 प्रतिशत आपका कंटेंट तैयार हो जाएगा कम समय में, और दूसरी बात, इसमें बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में आपको, बच्चा बच्चा इसको पढ़ सकता है अच्छे से। और तीसरी बात, एक नज़रिया आपका हो जाएगा कि भैया मॉडर्न हिस्ट्री अच्छा ये है, तो अगर डिटेल में पढ़ना चाहेंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो शॉर्ट नोट्स के माध्यम से सबसे पहले वाला वीडियो मैंने आपको पढ़ाया British East India company, sorry यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन। तो सबसे पहले पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा आपने, तो और दूसरा वीडियो जो था पुर्तगाली कंपनी के अलावा जो भी कंपनियां भारत में आई थी वो पढ़ लिया, बस अंग्रेज़ों के बारे में नहीं पढ़ा था, क्योंकि अंग्रेज़ के बारे में ही पूरा जो आपका सिलेबस है वो है, तो अंग्रेज़ों के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। और तीसरे वाले वीडियो में उत्तरकालीन मुग़ल शासक औरंगजेब की मृत्यु के बाद जितने भी मुग़ल शासक थे उनके बारे में आपने पढ़ लिया। और आज के इस वीडियो में आप ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आगमन पढ़ेंगे। 1600 ईस्वी में कंपनी को अधिकार मिला व्यापार करने का, और इसके अलावा इसके बाद जो पूरी कहानी है भारत में आने की कहानी, कहाँ कहाँ फैक्ट्री खोलने की कहानी, वो आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो ये समझिए जो कंपनी आई थी इसका नाम क्या था, इसका ओरिजिनल नाम क्या था। तो the governor and company of merchants of trading into the East Indies, ये इस कंपनी का वास्तविक नाम था। 1600 ईस्वी में व्यापार करने का अधिकार इनको मिला था। किसके द्वारा? एलिजाबेथ प्रथम, ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम के द्वारा इनको व्यापार करने का अधिकार मिला पंद्रह वर्षों के लिए। पंद्रह वर्षों के लिए इनको मोनोपोली मिल गई। भैया जो ईस्ट देश हैं, केप ऑफ गुड होप के ईस्ट साइड में जो देश है जैसे भारत, चाइना, इंडोनेशिया, इन पर आप जाकर व्यापार कर सकते हैं। और ये पंद्रह वर्षों के लिए आपको मोनोपोली मिलेगी, एक अधिकार मिलेगा। इसका मतलब ये होगा ब्रिटेन से कोई दूसरी कंपनी वहाँ पर व्यापार करने नहीं जाएगी, बस आप व्यापार कीजिए टेंशन मुक्त होकर। पंद्रह सालों के लिए मोनोपोली रहेगी। इसके बाद अगर हमें पसंद होगा तो मोनोपोली का जो टाइम पीरियड बढ़ाएंगे। तो ऐसे से वो टाइम पीरियड बढ़ाते रहे। 1813 तक कंपनी के पास व्यापार करने में एकाधिकार बना रहा भारत के अंदर।
लेकिन 1813 में हुआ क्या कि भारत में एकाधिकार छीन लिया गया। बस चाय के व्यापार के ऊपर एकाधिकार कंपनी का बना रहा और चीन के साथ व्यापार का एक अधिकार बना रहा। वो आगे पढ़ेंगे ही, सिंपल सी बात है। तो एलिजाबेथ प्रथम ने व्यापार करने का अधिकार तो दे दिया ये पंद्रह वर्षों के लिए, लेकिन कंपनी तुरंत आई नहीं। 1603 ईस्वी में एलिजाबेथ प्रथम की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और उसके बाद जेम्स प्रथम ब्रिटेन के सम्राट बनते हैं। और अब company, ईस्ट इंडिया कंपनी Bharat में आगमन कब हुआ? 1608 ईस्वी में। 1608 ईस्वी में सूरत बंदरगाह पर कंपनी आती है। कैप्टन हॉकिंस साहब सूरत बंदरगाह पर आते हैं और यहाँ पर ये किस जहाज़ से आते हैं पूछा जाता है, हेक्टर जहाज़, जिसे रेड ड्रैगन जहाज़ भी कहा जाता है। इस जहाज़ से ये भारत में आते हैं या सूरत बंदरगाह पर आते हैं। इसके बाद जो मुग़ल शासक थे इस समय जहांगीर थे। जहांगीर से मिलने के लिए जहांगीर के दरबार में जाते हैं। तो हॉकिंस जहांगीर के दरबार में 1609 ईस्वी में पहुंचा। आगरा में था, ये सूरत में उतरे हैं और आगरा, आगरा जाते हुए इनको 1609 हो गया था। तो 1609 में ये आगरा जाते हैं। वहाँ पर हालांकि ये देखिए, जब कंपनी भारत में आई ना उस समय जहांगीर शासक था, लेकिन जब कंपनी बनी, ब्रिटेन में जब कंपनी बनी और उसको 1600 ईस्वी में अधिकार मिला व्यापार करने का, तो उस समय भारत में जो मुग़ल शासक था वो अकबर था। अब अकबर का बेटा जहांगीर है। अब जहांगीर से इन्होंने कंपनी, कंपनी ने जहांगीर से फैक्ट्री खोलने की अनुमति तो ले ली, लेकिन ये अनुमति कुछ दिनों बाद रद्द कर दी गई, क्योंकि कारण ये था कि सूरत वाले इलाके में ऑलरेडी जो पुर्तगाली थे वो हावी थे। उन्होंने दबाव बनाया और जहांगीर ने ये जो फैक्ट्री खोलने की अनुमति अंग्रेज़ों को दी थी ये रद्द कर दी। तो अस्थायी तौर पर वहाँ पर ये थोड़ी दिन बने रहे, लेकिन बाद में इन्होंने 1611 में मसूलीपट्टनम में अपनी फैक्ट्री खोल ली। फिर इनको 1613 में मौका मिला सूरत के अंदर फैक्ट्री खोलने का, क्योंकि 1612 में ऐसी घटना हुई थी ना। घटना क्या हुई थी, अंग्रेजों और पुर्तगालियों का युद्ध हुआ था। इसे सवाली का युद्ध कहते हैं, सवाली का युद्ध। नाम याद नहीं रखना, बस ये याद रखिए कि युद्ध हुआ था जिसके कारण जहांगीर इम्प्रेस हुआ और इसने इनको फैक्ट्री खोलने की अनुमति दोबारा से दे दी। तो सूरत में इन्होंने 1613 में फैक्ट्री खोली। अब 1615 में सर थॉमस रो भारत आता है। ये किसके द्वारा भेजा गया, किसका राजदूत था? ये जेम्स प्रथम का राजदूत था, जो ब्रिटेन के सम्राट हैं। तो 1615 में सर थॉमस रो इंडिया आए, हॉकिंस 1608 में और ये सर थॉमस रो 1615 में। बंगाल में इन्होंने अपनी पहली factory, British East India company ने अपनी पहली फैक्ट्री सोलह सौ इक्यावन में खोली है।
और सोलह सौ इकसठ में क्या होता है, इंग्लैंड के जो राजा हैं चार्ल्स, इनकी शादी हो जाती है पुर्तगाल की रानी कैथरीन के साथ। अब पुर्तगाल वाले जो चार्ल्स राजा हैं इनको दहेज में बम्बई बंदरगाह दे देते हैं, जैसे इनके पिताजी का हो, इनके बाप का हो, बस गिफ्ट दे दिया। बम्बई बंदरगाह इन्होंने दहेज में दे दिया। और इसी बंदरगाह को सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में जो चार्ल्स साहब हैं, चार्ल्स राजा साहब हैं, इन्होंने किराए पे दे दिया। किसको? इंडिया में किसका राज था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हालांकि राज नहीं कह सकते, इस समय व्यापार ही कर रही है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को सोलह सौ अड़सठ में बम्बई दस पाउंड वार्षिक किराए पर दे दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को। अब यहाँ पे देखिए बम्बई का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है? गैरोल्ड अंगियार को बम्बई का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, याद रखिएगा। सोलह सौ छियासी में अंग्रेजों ने हुगली पर लूटमाट कर दी। ये बात जब औरंगजेब को पता लगती है तो औरंगजेब गुस्से में आकर ईस्ट इंडिया कंपनी को बैन कर देता है बंगाल वाले इलाके में और उनको वहाँ से भगा देता है। हालांकि बाद में माफ़ी मांगते हैं अंग्रेज और कुछ जुर्माना देने के बाद उनको दोबारा से अधिकार मिल जाता है वहाँ व्यापार करने का। सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में अंग्रेज़ों की किस्मत खुलती है। ये सूतानती एक गांव है, वही कलिकाता गांव है और गोविंदपुर, इस गांव की ज़मींदारी मिल जाती है अंग्रेज़ों को। ये ज़मींदारी किसने दी थी? बंगाल के जो सूबेदार थे या गवर्नर कह सकते हैं, अजीमुश्शान थे, इन्होंने ये अधिकार दे दिया। और इन्हीं तीनों गांवों को मिलाकर कलकत्ता की स्थापना की जाती है जॉब चार्नॉक के द्वारा। जॉब चार्नॉक जो अंग्रेज थे, इन्होंने कलकत्ता की स्थापना की इन्हीं तीनों गांवों को मिलाकर। और कलकत्ता के अंदर सत्रह सौ ईस्वी में एक किला बनाया जाता है, बहुत फेमस किला, फोर्ट विलियम किला बनाया जाता है। अब सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी में एक शिष्टमंडल ब्रिटेन से इंडिया में भेजा जाता है। मुगल जो शासक थे उस समय फारूक शियर, इन्हीं के दरबार में भेजा जाता है। किसकी अध्यक्षता में? जॉन सरमन की अध्यक्षता में। ये वो वाला टाइम पीरियड चल रहा है जब फारूक शियर एक बहुत भयानक बीमारी से जूझ रहा है। और इस शिष्टमंडल में जॉन सरमन की अध्यक्षता में एक डॉक्टर भी आए हुए थे, अंग्रेज डॉक्टर हैमिल्टन जिनका नाम था। क्या नाम था, लिख दूं मैं यहाँ पर, हैमिल्टन, हैमिल्टन, हैमिल्टन आए हुए थे। हैमिल्टन ने फारूक शियर का इलाज कर दिया। फारूक शियर खुश हो गया तो इसने शाही फरमान दे डाला। सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में शाही फरमान दे डाला। यही बहुत बड़ी गलती हो गई, यही आगे चलकर बहुत हमारे पूरे भारत को इसका बहुत जो है कह सकते हैं खामियाजा भुगतना पड़ा, जो आज तक जो दर्द हमारे दिल में है। सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में शाही फरमान क्या था कि तीन हज़ार रुपये के बदले में तीन हज़ार रुपये अंग्रेज़ों ने फारूक शियर को देने थे। तीन हज़ार के बदले इनको बहुत सारे अधिकार मिल गए, जैसे चुंगी मुक्त व्यापार करने का अधिकार बंगाल में मिल गया, बिना टैक्स दिए उनको खुलेआम व्यापार करने का अधिकार मिल गया और दस्तक का अधिकार मिल गया। मतलब अब जो अंग्रेज़ों के दस्तक हैं, अंग्रेज़ों की मोहर या अंग्रेज़ों के जो साइन है वो पूरे बंगाल में लागू होंगे। जैसे इनका व्यापार का कोई सिस्टम, कोई सामान जा रहा है तो वहाँ पे जो मुग़लों के अधिकारी होंगे या बंगाल के नवाबों के जो अधिकारी होंगे उनको वो फरमान दिखा देंगे या दस्तक दिखा देंगे जो अंग्रेज़ों ने मोहर लगा के दिया है, तो उससे वो फ्रीली व्यापार कर सकते हैं। इसका बहुत मिसयूज़ किया गया अंग्रेज़ों के द्वारा, अंग्रेज़ों के द्वारा बहुत मिसयूज़ किया गया। वो किसी दूसरी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जैसे पुर्तगाली थे, फ्रांसी थे, फ्रांसीसी, उनको वो अपना दस्तक मोहर मार कर उनका भी व्यापार जो है बिना टैक्स के करवा देते थे। मतलब जहाँ जहाँ अंग्रेज़ों की दस्तक लगेंगे वहाँ पर मुफ्त व्यापार हो जाएगा, कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो ये मोहर वो फ्रांसीसी वाले जब व्यापार करते थे ना, उनके कागज़ पर ये मोहर मार देते थे तो उनका भी टैक्स नहीं लगता था। इसके बदले फ्रांसीसी पैसा किसको दे देते थे? अंग्रेज़ों को पैसा दे देते थे। अदरवाइज़ उनको पहले पैसा किसको देना था? मुगलों को पैसा देना था। समझ पा रहे हैं? तो ये दिक्कत हो गया, इसका बहुत मिसयूज़ किया अंग्रेज़ों ने और धीरे धीरे पैर जमाना शुरू कर दिया बंगाल वाले इलाके में। ये तो भैया था शॉर्ट नोट्स। डिटेल नोट्स अगर आपको चाहिए, श्री एजुकेशन एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए। श्री एजुकेशन एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन पर बहुत आ, सारे बहुत अच्छे अच्छे नोट्स पड़े हुए हैं। कंप्लीट जीएस का नोट्स पड़ा हुआ है, डिटेल पार्ट बना हुआ है और बहुत सिंपल भाषा में पड़ा हुआ है। बहुत सस्ते में है, आपको ये ले लेंगे, तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। श्री एजुकेशन एप्लीकेशन के स्टोर सेक्शन में जाएंगे या आप seven triple eight double seven four two four five पर व्हाट्सअप करके जानकारी ले सकते हैं। हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।